आपको पता है कि इस छोटी सी पेन ड्राइव की वजह से कल मुझे बहुत सारी परेशानी हुई। मैंने ऑफिस में कुछ काम किया था और उस काम को मैंने इस पेन ड्राइव में सेव किया क्योंकि मुझे घर पे भी जाके कुछ एडिट करने थे। अब मैं घर पे गया और मैंने घर पे बहुत सारे एडिट इस पेन ड्राइव में किए और मुझे सुबह आके वो काम ऑफिस में लेके आना था और उसमें उसके कुछ प्रिंट आउट्स निकालने थे या क्लाइंट्स को भेजने थे। लेकिन मेरे साथ सबसे बड़ी परेशानी हुई कि मैंने सारा काम तो कर लिया, रात में लेट नाइट भी काम किया था, लेकिन सुबह ऑफिस में आते वक्त ये पेन ड्राइव मैं घर पे ही भूल आया और जो मेरे सारे नए एडिट्स थे, जो मेरे अपडेट्स थे, वो घर पे ही रह गए। काश कोई ऐसा तरीका होता कि जो काम मैंने ऑफिस में किया है वो घर पे ऑटोमेटिक सिंक हो जाता, या फिर जो काम मैंने घर पे किया है वो सारी फाइलें मुझे ऑफिस में ऑटोमेटिक मिल जाती। इसका एक बेस्ट तरीका है Google Drive. Google Drive पे हम बहुत सारी फाइलें को अपलोड कर लेते हैं और उसके बाद में उसको जहाँ चाहें वहाँ ओपन कर सकते हैं। लेकिन इसमें एक सबसे बड़ी कमी है कि आपको बार बार ड्राइव ओपन करनी होती है और बार बार वो फाइलें वहाँ पे अपलोड करनी होती हैं। कितना अच्छा होता कि अगर हम computer के अंदर ही एक फोल्डर के अंदर अपनी सारे फाइल जहाँ भी हम सेव करके रखते हैं वहाँ सेव करते और फाइलें ऑटोमेटिक सिंक होती रहती हैं। यानी मैं ऑफिस में जो काम करता वो घर पे दिखाई देता और घर पे जो काम करता वो ऑफिस में दिखाई देता। तो इस वीडियो में हम यही जानने वाले हैं कि कैसे हम Google Drive को आपके computer के अंदर इंस्टॉल कर सकते हैं, ऑनलाइन के बजाय आपको गूगल क्रोम नहीं खोलना पड़ेगा, और कैसे आप फाइलों को ऑटोमेटिक सिंक कर सकते हैं। इसके अलावा और भी ज़बरदस्त टिप्स एंड ट्रिक्स इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ। नमस्कार, मैं abhimanyu bhardwaj आपका स्वागत करता हूँ my bigguide स्मार्ट क्लास में, और हमेशा की तरह बहुत ही यूजफुल वीडियो आपके लिए लेकर आया हूँ Google Drive के वो ज़बरदस्त टिप्स एंड ट्रिक्स जो आपको ज़रूर पता होना चाहिए। तो सबसे पहले हम समझ लेते हैं कि Google Drive पे आप कैसे फाइल अपलोड कर सकते हैं या कैसे आप उसको ऑफलाइन मोड में लेके आ सकते हैं। तो Google Drive के लिए आपको सबसे पहले एक छोटा सा इंटरनेट कनेक्शन चाहिए और जीमेल की आईडी चाहिए। आशा करता हूँ वो दोनों चीज़ें आपके पास में होंगी। फिर उसके बाद आपको ये थ्री डॉट्स पे चले जाना है और यहाँ चले जाना है Google Drive पे। तो हम Google Drive के बारे में सबसे पहले तो ये सीखेंगे कि हम इसे कैसे ऑफलाइन इंस्टॉल कर सकते हैं, यानी आपके computer में कैसे इंस्टॉल कर सकते हैं ताकि आप अपना सारा काम बिना ये गूगल क्रोम खोले उसमें कर सको। तो ये सबसे पहली ट्रिक है। पहली ट्रिक के अंदर हम सीखेंगे Google Drive को डेस्कटॉप के लिए कैसे इंस्टॉल करते हैं। तो इसके लिए आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे सेटिंग के आइकन पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको गेट ड्राइव फॉर डेस्कटॉप का ऑप्शन दिख जाएगा, इस पर क्लिक कर दीजिए। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा डाउनलोड ड्राइव फॉर डेस्कटॉप, इस पे भी क्लिक कर दीजिए और जैसे आप ये करेंगे Google Drive desktop के लिए डाउनलोड होना शुरू हो जाएगी। अब जब ये Google Drive डाउनलोड हो गई है तो इसको हम डबल क्लिक करते हैं। यहाँ पे ये सेटअप आ गया। अब यहाँ सेटअप में पूछ रहा है an application shortcut to your desktop, तो हम इस पर टिक लगा देंगे एंड यहाँ से हम इंस्टॉल करना शुरू कर देंगे। देखिए यहाँ पे थोड़ी सी देर के अंदर ही हमारी जो Google Drive है वो सक्सेसफुली इंस्टॉल हो गई है। आप मिनिमाइज करके देख लेते हैं क्या हमारे डेस्कटॉप पे कुछ शॉर्टकट आया है। तो देखो यहाँ पे Google Drive का एक शॉर्टकट आया है, इसके साथ में गूगल डॉक, गूगल शीट और गूगल स्लाइड्स का भी शॉर्टकट है, क्योंकि ड्राइव के साथ में ये सारे एप्लीकेशन कनेक्टेड रहते हैं। आप सीधे सीधे कोई भी डॉक्यूमेंट बना सकते हो, कोई शीट बना सकते हो या गूगल स्लाइड बना सकते हो। अब जैसे हम इसे यहाँ से लॉन्च करेंगे वैसे हमारे सामने कुछ इस तरह का डिस्प्ले आएगा। अब हम यहाँ से गेट स्टार्टेड करेंगे एंड यहाँ से अब साइन अप करेंगे, क्योंकि हमने केवल अभी ड्राइव इंस्टॉल की है। हमारा जो मेन अकाउंट था जिससे हम इसे जोड़ना चाह रहे हैं, आप थोड़ा सा समझिएगा, आपके पास दो जीमेल अकाउंट है, गूगल क्रोम में आपने उनको साइन अप कर रखा है, लेकिन अभी यहाँ पे नहीं किया है, यहाँ पे तो सिर्फ ड्राइव इंस्टॉल हुई है। तो यहाँ से अगर आप चाहते हो कि जिस जीमेल आईडी से अभी आपने Google Drive को डाउनलोड किया है उस पर ही आपकी जो फाइल हैं जाके अपलोड हो तो, तो आप यहाँ से साइन इन कर लो। और अगर आप कोई नया अकाउंट बनाना चाहते हो Google Drive के लिए तो आप यहाँ से क्रिएट अकाउंट पे चले जाओ, इसमें आपको पंद्रह जी बी का फ्री स्पेस मिलेगा। तो मैं यहाँ से साइन इन कर लेता हूँ और जिस अकाउंट से मैं जो Google Drive यूज़ कर रहा हूँ उसी अकाउंट से मैं यहाँ पे लॉग इन कर लेता हूँ। आपको ये ध्यान में रखना है कि आपको जितने computer में भी ये डेटा सिंक करना है आपस में, उस सारे computer के अंदर इसी आईडी से, जिस आईडी से आपने यहाँ पे किया है उसी आईडी से सारे computer में एक साथ आपको साइन इन करना है। अब देखो यहाँ पे सक्सेस का मैसेज आ गया और मैं अब इसे क्लोज कर दूंगा। तो अभी कुछ ही देर में ये जो ड्राइव है ये फिनिश हो जाएगा और यहाँ पे आप देखो कि मेरे पास डेस्कटॉप पर Google Drive का जो ऑप्शन है वो आ गया है। अब देखो यहाँ पे कुछ चीज़ें हैं जो आपको समझनी है। यहाँ पे ये कह रहा है choose folder to sync from your computer to drive. तो यहाँ पे आपको वो फोल्डर सेलेक्ट करना है जिसे आपको ड्राइव से कनेक्ट करना है। अब मान के चलो मैं यहाँ डेस्कटॉप पे एक नया फोल्डर बना देता हूँ मेरे ही नाम से, ठीक है। अब मैं चाह रहा हूँ कि इस फोल्डर के अंदर मैं जो भी काम करूँ वो मेरा Google Drive से सिंक हो जाए, या फिर ये पहले से हमें तीन ऑप्शन दे रहा है, जैसे डेस्कटॉप, डेस्कटॉप के ऊपर आप जो भी काम करेंगे, जितनी भी फाइलें आप पेस्ट करेंगे, कॉपी करेंगे, वो अपने आप सिंक हो जाएंगी। डॉक्यूमेंट के अंदर आप जितनी भी फाइलें कॉपी पेस्ट करेंगे, जो आपके computer के डॉक्यूमेंट होता है, वो सारी फाइलें खुद ब खुद Google Drive से सिंक हो जाएंगी। तीसरा जो ऑप्शन है वो डाउनलोड वाला ऑप्शन है, यानी आपके computer के अंदर जो डाउनलोड वाला फोल्डर होता है वहाँ पे उस फोल्डर को भी आप इस तरह से सेलेक्ट कर सकते हो और वो सारी फाइलें भी आपकी Google Drive से सिंक हो जाएंगी। जैसे मैं क्लिक करता जा रहा हूँ, आप देखो ये मुझे बताता जा रहा है कि कौन से जो फोल्डर है उसके अंदर कितना डेटा पहले से मौजूद है। देखो यहाँ पे इसको पता चलता जा रहा है। अगर आप कोई नया फोल्डर, जैसे आपका कस्टम कोई फोल्डर है, जैसे मुझे ये अभी वाला फोल्डर डेस्कटॉप से ज्वाइन करना है, तो यहाँ पे ऐड फोल्डर के बटन पे क्लिक करिए एंड यहाँ से डेस्कटॉप पे चले जाइए। मैं डेस्कटॉप पे चला जाता हूँ एंड यहाँ से अभी वाले फोल्डर को सेलेक्ट कर लीजिए, सेलेक्ट फोल्डर पे क्लिक करिए। अब देखिए यहाँ पे सिर्फ ये फोल्डर के अंदर मैं जो फाइलें डालूंगा वही फाइलें आगे चल के Google Drive के साथ में सिंक होंगी। ये भी मैं आपको दिखाऊंगा कैसे होंगी। इसके बाद हम इसे नेक्स्ट करेंगे और अब देखो यहाँ पे difference between sync to Google Drive and backup to Google photo. तो अभी यहाँ पे आप देखो कि अब ये जो ऑप्शन है दूसरा वाला, ये फोटोज़ के लिए है कि अगर आपके पास computer में कुछ फोटोज़ भी हैं और आप उनको सिंक करना चाह रहे हो तो वो Google Drive पे ना जाके आपके गूगल फोटो पे आपको दिखाई देंगे। तो ये ऑप्शन हमें चाहिए ही नहीं, क्योंकि हम तो फाइलों की बात कर रहे हैं, तो हम यहाँ पे कोई भी फोल्डर सेलेक्ट नहीं करेंगे, इसे स्किप करेंगे।
अब यहाँ पे आपको ये फोल्डर आ जाता है, this folder will sync to drive. ठीक है, हम ये फोल्डर सिंक करना चाह रहे हैं। अब इसे हम नेक्स्ट करेंगे। अब ये फोल्डर हमारा Google Drive के साथ सिंक हो गया। अब इसे नेक्स्ट करके हम यहाँ से ओपन ड्राइव कर देंगे। अब ये अभी नाम के फोल्डर के अंदर हम जितनी भी फाइलें सेव करने वाले हैं वो हम वो सारी फाइलें हमको Google Drive पे मिलेंगी। तो मैं एक साइड में गूगल क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेता हूँ और यहाँ पे ड्राइव को ओपन कर लूँगा। ठीक है, अभी देखो सारी जो फाइलें हैं वो एम्प्टी हैं और यहाँ पे एक तरफ मैं जो मेरा फोल्डर है उसको ओपन कर लेता हूँ। तो यहाँ पे एक तरफ मेरा फोल्डर है और एक तरफ Google Drive है और यहाँ पे माई computer और माई लैपटॉप ये आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है। देखो ये अभी फोल्डर आपको यहाँ पे मिल गया, ठीक है ना। तो फोल्डर यहाँ पे आ गया है। आप जब होम पे जाएंगे तो यहाँ पे computer के अंदर आपको लैपटॉप दिखेगा, लैपटॉप के अंदर आपका जो फोल्डर है वो दिखेगा। अब यहाँ पे मैं एक फ़ाइल आपको बना के दिखाता हूँ। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे बना लेता हूँ माइक्रोसॉफ्ट वर्ड डॉक्यूमेंट की एक फ़ाइल, और ये फाइल बना के मैं यहाँ पे इसको नाम दे देता हूँ ए बी एच I, या आज की डेट दे देता हूँ चार छः दो हज़ार चौबीस। अभी मैंने यहाँ पे ये फाइल बनाई है चार छः दो हज़ार चौबीस और ये फाइल डायरेक्टली Google Drive के साथ में सिंक है। अब मान के चलिए जैसे ही मैं यहाँ पे आऊँगा तो आप देखो ये चार छः दो हज़ार चौबीस नाम की जो फाइल है ये ड्राइव के अंदर आ गई है। मैं इसको रिफ्रेश करा देता हूँ। ये देखिए यहाँ पे साथ के साथ ये आपको यहाँ पे दिख गई है। अभी मान के चलिए मैं यहाँ पे कोई एक्सेल की फाइल बनाता हूँ और इसको भी यही नाम दे देता हूँ। तो कुछ ही देर में ये फाइल भी ड्राइव के साथ में सिंक हो जाएगी, यहाँ पे आपको दिख जाएगी फोल्डर के अंदर इस तरह से, और होम पर भी आपको यहाँ पे दिखाई दे जाएगी। ये देखिए, आप देख रहे हैं कि जब भी मैं कोई फाइल के अंदर यहाँ पे चेंजेस कर रहा हूँ या कोई भी चीज़ कर रहा हूँ तो दोनों फाइलें साथ में ऑटोमेटिक सिंक हो रही हैं। अब साथ में सिंक हो रही हैं, इसको हम कैसे जानेंगे? अब हम यहाँ पे मान के चलते हैं इस फाइल को रीनेम करते हैं। तो रीनेम कर देते हैं हम अपने नाम से, ठीक। अब इसे ओके करेंगे। अब देखते हैं क्या ये सिंक हो गई, ये वाली फाइल जो मेरी यहाँ पे बनी है क्या वो भी रीनेम होगी या नहीं होगी। देखिए मेरे computer की फाइल जो थी वो भी रीनेम हो गई है, यानी ड्राइव पे भी आप जो काम करेंगे और computer के अंदर जो काम करेंगे वो साथ में आपका डेटा सिंक होता रहेगा। चाहे आप फाइल यहाँ से डिलीट करें तब भी आपकी जो computer का जो अंदर जो फोल्डर है वहाँ से भी फाइल खुद ब खुद डिलीट हो जाएगी। तो ये भी आपको ध्यान में रखना है कि आप जब सिंक करने की बात करते हैं तो सिंक हर स्थिति में होगा, चाहे आप फाइल बनाते हैं तब भी, चाहे आप फाइल को मॉडिफाई करते हैं तब भी, या फिर आप फाइल को डिलीट करते हैं तब भी। तो ये तो हो गई Google Drive की पहली ज़बरदस्त ट्रिक जिसकी मदद से हम Google Drive को ऑफलाइन कर सकते हैं। अब हम Google Drive की मदद से और क्या-क्या कर सकते हैं चलिए जल्दी से समझ लेते हैं। तो देखा आपने, computer की जो जानकारी है वो हर चीज़ को आसान बना देती है, आपकी कई समस्याओं का समाधान कर देती है और आजकल तो हर जगह, हर फील्ड, हर जॉब में computer की नॉलेज होना अनिवार्य है। लेकिन ये सीखेंगे आप कहाँ से? तो आपके लिए मैंने शुद्ध सरल हिंदी भाषा में एक बहुत ही बेहतरीन computer कोर्स तैयार किया है, जिसमें 22 से ज़्यादा प्रोफेशनल कोर्स हैं और ये जो कोर्स है ये ऑफलाइन मोड में है, यानी इसके लिए आपको इंटरनेट की भी आवश्यकता नहीं है। स्क्रीन पे ये जो लिस्ट दिख रही है, ये 22 के 22 कोर्स आपको ऑफलाइन मोड में इस पेन ड्राइव के अंदर आपके घर पर भेजे जाएंगे और अभी इस कोर्स पर चल रहा है पूरे 80% का डिस्काउंट, यानी हमारा समर कैंप ऑफर अभी चालू है, जिसमें आप इस कोर्स को केवल और केवल चौबीस सौ निन्यानवे रुपये में ले सकते हैं। इसके लिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करिए और इससे संबंधित आपको जो भी जानकारी चाहिए आप हमारे टीम मेंबर मनोज और तरुण से बात कर सकते हैं। उनका नंबर मैंने यहाँ पे नीचे स्क्रीन पे दे रखा है, या फिर आप हमारी website offline dot P C skill dot in पर जा सकते हैं। चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो Google Drive के अंदर खुद का एक ओ सी आर सॉफ्टवेयर होता है जो आपके इमेज से किसी भी फाइल को टेक्स्ट में कन्वर्ट कर सकता है। इसके लिए हमें एक छोटी सी पेपर की कटिंग चाहिए होगी। तो यहाँ पे देखिए मेरे पास एक न्यूज़पेपर की कटिंग है। ओसीआर को दिखाने के लिए आपको मैं इस कटिंग से टेक्स्ट में कन्वर्ट करके दिखाऊंगा कि इस कटिंग में लिखे हुए जितने भी टेक्स्ट हैं वो अभी एडिट मैं उनको नहीं कर सकता हूँ, लेकिन अगर मुझे ये न्यूज़ एडिट करनी है तो कैसे ओसीआर टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके हम इसे एडिट कर सकते हैं। ओसीआर की फुल फॉर्म होती है ऑप्टिकल कैरेक्टर रिकग्निशन, यानी आप ये सारे जो टेक्स्ट हैं इनसे आप एडिटेबल टेक्स्ट या इनको गूगल डॉक या एम एस वर्ड में लेके जा सकते हैं और इनको एडिट कर सकते हैं। इस न्यूज़पेपर कटिंग को सबसे पहले मैं Google Drive पे अपलोड करूंगा। तो यहाँ पे मैं फाइल अपलोड के ऑप्शन पे जाऊंगा एंड यहाँ से इस कटिंग को मैं Google Drive पे लेके आ जाऊंगा। अभी ये देखो, ये वाली जो कटिंग है न्यूज़पेपर की, ये हमारे पास जेपीईजी फाइल में है। यहाँ पे आपको थ्री डॉट्स दिखाएंगे, इस थ्री डॉट पे आपको क्लिक करना है, यहाँ पे आपको ओपन विद पे चले जाना है और यहाँ से गूगल डॉक पे आपको क्लिक कर देना है। तो जैसे आप गूगल डॉक पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे गूगल डॉक ओपन हो जाएगा, जो आपकी इमेज है वो गूगल डॉक पे आ जाएगी। लेकिन नीचे जैसे आप जाएंगे तो यहाँ पे देखिए सारी की सारी जो न्यूज़ है वो आपको एडिटेबल फॉर्म में मिल जाएगी। अब यहाँ पे आप जैसे चाहे वैसे इसे एडिट कर सकते हैं, फॉन्ट साइज को चाहे तो बढ़ा सकते हैं, किसी लाइन को चाहे तो हटा सकते हैं, टेक्स्ट के कलर को छोटा या बड़ा कर सकते हैं, हेडिंग को अपने हिसाब से जैसे चाहें वैसे एडिट कर सकते हैं। तो ये बहुत ही यूजफुल फीचर है Google Drive का, जिससे आप किसी भी इमेज को टेक्स्ट में कन्वर्ट कर सकते हैं। अब मान के चलते हैं हमें इस इमेज फाइल की एक पीडीएफ फाइल बनानी थी, तो ये भी बड़ा आसान है Google Drive में। आप यहाँ पे इस पे क्लिक करेंगे एंड यहाँ से आप इसको ओपन विद करेंगे गूगल डॉक में, और मैं गूगल डॉक से ही आपको इसको पीडीएफ में कन्वर्ट करके दिखा देता हूँ। मान के चलिए ये जो फाइल है ये गूगल डॉक में ओपन हो गई है।
अब नीचे तो इसने देखो OCR tag के थ्रू इसको टाइप कर दिया है, लेकिन आप नीचे वाले जो टेक्स्ट है उसको हटा सकते हैं और यहाँ से आप फाइल मेन्यू पे चले जाएंगे, यहाँ से डाउनलोड के ऑप्शन पे आप चले जाएंगे और यहाँ पे आपको पीडीएफ डॉक्यूमेंट का ऑप्शन दिखेगा, इस पे आप क्लिक कर देंगे और एक सेकंड के अंदर जो आपकी इमेज फाइल थी वो पीडीएफ के अंदर कन्वर्ट हो जाएगी। और केवल किसी इमेज फाइल से ही पीडीएफ में आप नहीं कन्वर्ट कर सकते हैं, बल्कि अगर आपके पास कोई पीडीएफ फाइल है तो उसे भी आप यहाँ पे एडिट कर सकते हैं। इसके लिए आपको क्या करना है, वो पीडीएफ फाइल यहाँ पे आपको अपलोड कर देनी है, जैसे मेरे पास ये फाइल है, और इसके बाद यहाँ पे आपको क्लिक करना है और इसको भी ओपन विद आपको गूगल डॉक में ले जाना है। जैसे आप गूगल डॉक में पीडीएफ को लेके जाएंगे तो ये खुद ब खुद यहाँ पे एडिटेबल फॉर्म में आ जाएगी। अब यहाँ से आप बड़े आसानी के साथ में इस पीडीएफ फाइल को एडिट कर सकते हैं। इसके अलावा आपका इंटरनेट कनेक्शन ऐसा है, कभी तो आपका इंटरनेट चलता है, कभी नहीं चल पाता है, या आप किसी ऐसी जगह पे जा रहे हो जहाँ पे डेटा अवेलेबल नहीं है, तब आप Google Drive के ऑफलाइन फीचर का भी इस्तेमाल कर सकते हो गूगल क्रोम के अंदर ही। तब आपको क्या करना है, आपको ये सेटिंग के आइकन पे क्लिक करना है, यहाँ से आपको सेटिंग पे चले जाना है। यहाँ पे जैसे ही आप नीचे जाएंगे तो यहाँ पे आपको ऑफलाइन का ऑप्शन दिखेगा, इस पे आपको क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे ये क्या कहेगा कि आपको एक्सटेंशन की ज़रूरत होगी, तो आप यहाँ से इस पे इंस्टॉल पे क्लिक करिए, यहाँ से इसे ऐड टू क्रोम कर लीजिए। तो इस तरह से आप Google Drive को ऑफलाइन कर सकते हैं। आशा करता हूँ इस वीडियो में बताए गए सारे टिप्स एंड ट्रिक्स आपके बहुत काम के रहे होंगे। और अगर इसी तरह के वीडियोस आप और भी देखना चाहते हैं तो इस चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए और नीचे कमेंट करके बताइए कि आपको और किस तरह के वीडियोस देखने हैं। मैं पूरी कोशिश करूंगा आपके लिए बहुत यूज़फुल वीडियोस बनाकर लाने की। मैं मिलता हूं आपसे एक और ज़बरदस्त वीडियो में अगली बार, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।